आईए अब जानते हैं एक बेटी का दर्ट जिन से अपनी मा को श्रधा सुमन अर्पित करने का हक छीना जा रहा है हम बात कर रहे हैं मद्र प्रदेश के पूर्व राज़िपाल भगवत दयाल शर्मा की बेटी मालती इंदोरिया का राज़भवन में उनकी मा की स्मृती में सावित्री निकुंज गाडन बनाया गया पिछले दो महीने से उनको वहाँ पौधे लगाने के अनुमती नहीं दी जा रही है मद्र स्दे के दिन पूर्व राज़पाल की बेटी मालती इंदोरिया इस वक्त भावुक नजर आ रही है क्या वज़े हैं उनसे जानते हैं क्या वज़े हैं आप भावुक नजर आ रही है अज मद्स दे हैं मैं 26 फरवरी को अपनी मा के याद का एक पौदा लगाती दी रावर राजबवन में सावितरी निकुंच में मेरे को तब टाइम नहीं मिला महां से तो मैंने सोचा अज मद्स दे हैं मैं फोन करती रही कल एडिसी को एडिसी रूम में फोन किया उन्होंने का मैडम आप गेट पे आके बड़े ओफिसर से बात करेंगे आप आके पौदा लगा देंगी मैंने का ठीक है आज में सुबेरे पौने 9 बजे से राजबवन में खड़ी हूं गेट पे मुझे अंदर एंट्री नहीं मिली और बोले आप अंदर नहीं जा सकते हैं अभी 15 मिनिट रुकिये 20 मिनिट रुकिये करते रहें उसके बाद कहते हैं गवरनेस साब परमिशन नहीं दे रहे हैं आपके लिए चाहे नाश्ता भेज रहे हैं आप चाहे नाश्ता करने नहीं कही थी मैं अपनी मा की याद में एक पौधा लगाना चाहती थी अपसे आप पौधा लगा रही हैं और इस वक्त क्यों रोक गए तालिस साल हो गए पौधा लगाते जब उन्होंने मुझे मना किया मैंने उनसे कहा आज आखरी बार मुझे पौधा लगाने दीजिए उसके बाद मैं कभी नहीं आऊंगी पौधा होई है उनसे बात ही नहीं करवाई जाती है मेरी मैंने मेल भी किया था एडी सी को मेरे को कोई रिपलाई नहीं मिला तो देख सकते हैं ये पौध राजजपाल की जो बेटी हैं उनने अपनी दर्द बया किया है और 31 साल से राजभावान में पोधा रोप्तुए आई है ले पिल नहीं से बात हूँ परत कर दो दोने कर दोने में पौधा राज़ाओान मेंरे बात हैं Okay